जैश्री महांकाल जैश्री महांकाल दोस्तों आप सभी का आपके अपने चनल में आपका बहुत स्वागत है और आपका बहुत आभार है आप जो प्यार सपोर्ट प्रदान कर रहे हैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया धन्यवाद आपका बाबा महाकाल आपको हमेशा कुणकि इस युग में पारिवारिक लड़ाई ज्घड़े पारिवारिक सट्रूता पारिवारिक तक्ली से एक चरम पर हैं बहुत सारें बा questi क्सी तको कहीं सारें तक्लीफ है इस विशेव को लिए कर हो होती है तो हमारे सक्तरू को है जो बाते में आपको बताétais या आपके जीवन में शायद एक सकारात्मक बदला उला सकती है तो शुड़ी को पूरा और अंति तक देखे बस मेरा यही निवेदन है उसे पहले मैं एक आपसे छोटा सा निवेदन करना चाहता हूँ अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब यह नहीं किया तो प्लीज और कमेंट्स में लिखे ओमनमेशिव आए इसके साथी साथ अगर आप अपनी कुणली का अनलेसिस करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर नमबर चल रहे हैं आप वाट्सप पर अपोइन में लेकर मुझसे बात कर सकते हैं अब आते हैं मुद्दे की बात पर सबसे पहली बात कि जब भी पारिवारिक सतुरता की बात होती तो वो डारेक्ली नहीं होती है वो इंडारेक्ली होती है इंडारेक्ली का कहने कारत यही है किसी अन्य सक्ष द्वारा ये बाते बताई जाना कि इन्होंने आपके बारे मैं ऐसा कहा ये कहा मतलब सीधे सीधे बात ना होकर एक बीचोले के मद्द से चिजों का आप तक आना चिजों को छन कराना और चनकराना मतलब छीजों का व्यक्ती त्वारा किसी और मद्यगते अपको बताना पालीवारिक क्षत्रुता का पहला सबसे बड़ा करान पारिवारिक शत्रुता शुरू वो यहीं से होती है तो आप कभी भी बेट कर सुलह करके और बाहरा जाए क्योंकि इस दुनिया में दोस्तों सब दोस्ता आपके साथ देंगे लेकिन परिवार के लोग चाहे कुछ तिने भी बूरे क्यूं नहों कैसे क्यों ना हो वो जरूर अपने परिवार के साथी का सपोर्ट करते हैं वो जो भी अच्छा बूरा जो भी हो वो एक अलग बात है लेकिन वो सपोर्ट करते हैं 90% 90% यही होता है 10% में छोड़ सकता हूं अपवाद सरूप उन पर मैं बात नहीं कहूंगा लेकिन यही चीज इसलिए जब भी पारिवारी लोगों के बीच चीजे डिस्टुबूट हो तो बेट खर बात करें और सुलह की ओर जाए ताकि वो चीजे आपको लाइफ टैम डिस्टरब ना करें और दूसरी बात आप नेतिकता रहें न्याइक रहें वही आपका कर्मा फले अच्छा लग लाइक करें और नमस्षिवाए